मैं क्या कह रहा हूं आपको प्यार बनना है प्यार मांगना नहीं है आपको उतना ही मज़ा आए जितना आपको किसी के साथ में आ रहा है न उसे जादा न उसे कब अखेले उसे डर क्यों लगता है क्यूंकि जब अखेले हो इतने सारे थोंच हमारे अंदर आजाते हैं और जाहतर वह थोट नेगीटेव होते हैं यही प्रढबलम है यह सब अगर आप अकेले में में बैठे हो और अंदर जो थॉट्स आ रहे हो कमाल के वह ऐसे हैं कि आपको नॉन स्टॉप एंटर्टेन्मेंट हो रहा है मज़ा रहा है आपको थॉट्स की वैसे अंदर ये अंदर हसी आ रही है तो क्या होगा आपको खुद के साथ में मज़ा आएगा अकेलियों का डर निकल गया प्रॉब्लम बाहर नहीं है आपके अपने अंदर ही है दुनिया क्या कर रही है बाहर चीजों को इखटा कर रही है बाहर लोगों के साथ में जोड़ रही है सब कुछ बाहर कर रही है और सोच रही है कि हम आई अभी होती है तो बाहर आप किसी से भी जुड़ोगे तो वहाँ पर फ्लस भी है माइनस भी है प्रावल्लम क्या है आपको माइनस नहीं चाहिए सिर्फ प्लस चाहिए वह भार हो नहीं सकता है पर अंदर की दुनिया ऐसी है जहां पर आपका पूरा कंट्रोल है अपने उपर अभी आप अंदर से इनकंप्लीट फील करते हो और कंप्लीट होने के लिए किसी के साथ में जुड़ते हो आपको ये समझ आजाए कि मुझे complete होना नहीं है किसी के साथ में जुड़ रहा है पूरी दुनिया उसके साथ जुड़ रही है एक है आप अपनी खुशी के लिए किसी के साथ में जुड़ो तो अब आपका control उसके हाथ में आ गया एक है पूरी दुनिया आपके साथ में जुड़ गई है आपके आसपास में आपकी family आपके friends ये उसको पता है कि खुशी का अड़ा है एक खुश होना है तो यहाँ पर जाओ इस बंदे के साथ में जुड़े रहो तो क्या होगा कैसी होगी आपके लाई इसका मतलब समझते हो पूरी दुनिया में लोगों को चाहिए क्या है कुशी ही तो चाहिए और क्या चाहिए थोड़ा सा प्यार चाहिए और क्या चाहिए बताओ खुद को ऐसा बनाना है और यह कुछ बहुत बड़ी बात नहीं है इसके मैं आपको कुछ आइडियाज दे सकता हूँ कि ऐसा कैसे होगा नमबर वान अपने अंदर की दुनिया में किसी भी चीज़ को इस दुनिया में इंपोर्टेंस मन दो उतनी ही दो जितनी है मतलब लाइफ को लाइटली लेना शुरू करो हम बहुत जब्स ट्रोंगली कुछ अपने बिलीव्स मना लेते हैं और वहाँ पर जागर कि थसे पड़े होते हैं उन बिलीव्स की वई से लडाई जगड़े हो रहे होते हैं अगर आपने अपने अंदर माइंड में यह पकड़ दिया कि वेजी टेरियन होना ठीक है किसी और ने पकड़ लिया, non-vegetarian होना ठीक है, तो इन दोनों की आपस में लडाई होगी है, प्यार महबत होगा, लडाई होगा, लडाई होगा, और आपने क्या पकड़ा आपने मैंड में, आपने कुछ भी नहीं पकड़ा, आपने का भाई तुझे non-vej होना है, non-vej हो जा जिसको खाना है, खाले, बस मुझे मत खाई हो, मुझे छोड़ दियो, simple हो गया, देखो, क्या हुआ, एक serious problem, एक second में, खत्म हो गई, मलना serious से serious topic भी, जो दुनिया के लिए बड़े serious है, serious discussions है, serious लडाई जगड़े हैं, वो आपके लिए हसी मजाक होना चाहिए, अब यह जो एसे बंदर से पूछोगे, जो अंदर की दुनिया समझता नहीं है, वो क्या करेगा, वो stand ले लेगा life में, stand लेने का मतलब क्या है, आपने पकड़ लिया एक अपने belief को, यहाँ जो मेरा धर्म है, यही सही है, अब क्या हुआ, आप बाकी सब के against हो गए, आपको against होने की ज बहुत ही एक deep बात है अगर आप पकड़ पाओ इस बात को तो, यह बात समझ आ रही है, हम कैसे पकड़ लेते हैं चीजों को, ऐसा ही होना चाहिए, यही होना चाहिए, यही होना चाहिए, यह नजर है हलकी सी देखने के, अगर आप थोड़ा सा नजर को अपनी change कर दो, हलक ज्यादा परिशान हो, ब्रेक अप होगे, ब्रेक अप होगे, फिर अपने आप से बैठ करके पूछ हो, अकेले में, अब मैं यह बता रहा हूँ, आपको अकेले की दुनिया में, जिसको आप लूनलीनेस बोलते हो, वहाँ पर आप क्या करते हो, जिसकी वज़े से उस लून कुछ नहीं बचा जिंदी की है, सारे फिलोसफर बन जाते हैं, ब्रेक अप होते हैं, आइस सब बेगार है, कुछ नहीं पढ़ा है, इंसर चक्रों गया, अब तो पहले नहीं पता था, क्यो पढ़ा है जगर होगे, तो अब करता है क्या चाहिए, ऐसे वे, अराम से बैठ कर आपके लाइटली इसे देखना है इस सिचुईशन को, जब मेरा अफेर नहीं था, तब मैं खुश था या दुखी था, बहुत खुश था, रिलेशन्शिप में जया तो क्या हुआ, कुछ अच्छा भी हुआ, कुछ बुरा भी हुआ, बुरा जादा होता है, अच्छा जादा अगर आप अलग हुए और इसका मतल़ बुरा-जादा हो रहा था, तभी अलग हुआ है, नहीं आईए, आई है लहीं, अगर सब가지 कुछ बहुत अच्छा हीरा था, तो अलग होते ही नहीं, तो अब मुझे खुश होना चाया दूखी होना चाया है, खुश होना चाया, बलकि भी बहुत कुछ होना चाहिए, तोगि एक बंदा जिसने कभी आम खाया ही नहीं, आम का एक्जामपल ठीक है, हाँ चल जाएगा, गलत सोच वाले लोगों के लिए नहीं चलेगा, बट अच्छे जो लोग है उनके लिए नहीं, गलत एक्जामपल है, तो यह और एक्जामपल लेता हूँ, इसने करें, हाँ, चलो, यह ठीक है, जो बंदा कभी किसी जगे पर गया ही ना हो, तारीफ बड़ी सुनी है, कि सुजलिंड ऐसा है, वैसा है, यह है, वो है, समझ गया है, इमाजिनेशन बन जाते हैं, मूवीज में भी सब सुजलिंड देखा है, यह देखा है इसको ध्यान से समझे न, मैं कनेक कर रहा हूँ, मतलब सुजलिंड जाने का डिजायर था, अंदर से, कही ना कही, तो अगर वो डिजायर रहता, तो मज़ा नहीं आता लाइफ में, अब क्या हुआ, आपने सुजलिंड जा करके देख लिया, कि वहाँ पर कुछ नहीं और अब आप वापिस अपने घर पे आ गए, अब आप ज़्यादा पीसफुल होएं, यह पहले ज़्यादा पीसफुल थे, अब तो ज़्यादा होना चाहिए, चैसा भी रहा सुजलिंड में, बढ़िया रहा, बेकार रहा, वो एक अलब टॉपिक है, वहाँ पर आप गई कुछ अच्छा सोच करके, यहाँ पर कुछ खास नहीं है, शिमला भी ऐसा ही है, मसुरी भी ऐसा ही है, तो अगर आदमी ऐसे सोचने लग जाए, आदमी और दोनों, तो कमाल का कुछ हो सकता है, माइंड के अंदर, फिर बड़ा मज़ा आता है, लाइफ में आप किसी भी सीर में रहना पड़ता, अब मैं और जगे भी जा सकता हूँ, पुरी दुनिया घूम सकता हूँ, इतनी कंट्रीज है, वाइनाट, फिर पूरा घूम करके, पूरी दुनिया घूम करके, फिर फाइनली डिसाइड करूँगा, कि मुझे कहाँ सेटल होना है, क्या पता, फाइनली में लिखा है, it's not mandatory, हो सकता है, why not, but यह भी हो सकता है, कहीं पर कुछ ऐसा आपको मिले, कैसी जगे मिले, आपको यारे तो शिमला से बहुत बेटर है, ठीक हा रहा हूँ, ठीक है जी, समझ आ रहा है ना, यहां तक तो पकड में आ गई बात, अब मैं कुछ ऐसा बोलूँग नहीं समझा रहा है, कोई बात नहीं, सुंते रहो, आपकी तारीफ ही हो रही है, बुराही नहीं हो रही है, अब प्रॉब्लम पता है क्या है आप लोगों की, मैं बताता हूँ, आपको आगर रहे को तो तो डंब है, तो गुस्ता आता है ना, इसका मतलब क्या है, अगर मैं कहूँ, तो ऐसका है, मैं क्या बोल रहा हूँ, मैं आपको कहूँगा कि यार आप तो बड़े गई गुजरे आदमियों, आपको तो नर्क मिलेगा, मान जाओगे, मुझे नर्क मिलेगा, मुझे क्या करना पढ़ेगा, जरूर इस बंदे को कुछ पता होगा, इसके पास माती ये ही है, दो कोड़ी के इंसान, आप मान जाओगे, और मेरे यसाफ से चलने लग जाओगे, अगर मैं आपको बोलता हूँ, सच, गेरंटेट नहीं मानोगे, मुझे पता है, कोई नहीं मानेगा, वो क्या है, कि आप भगवान हो, यह बात हसम होगी, नहीं, मैं भगव मैंड में, इस अच है, चाहे आप इस बात को जानो या ना जानो, मानो या ना मानो, you are the infinite, you are the infinite source of happiness, आपको खुश होने के लिए किसी की भी जरुवत नहीं है, आप खुश हो, आप खुशी का source हो, you are happiness, जब भी आप दुखी होते हो, तो आप अपने को कुछ और समझ लेते हो, अब फिर दुखी होते हो, समझ में कमी है, हो कुछ और समझ कुछ और रखा है, जैसे हो यह बाडी लेकिन अपने आपको शर्ट समझ लो, अब इस शर्ट के ओपर किसने इंक ठैकी तो, आप दुख फटती है फटते रहती है इसके बाले में को अच्छा बोलता है बोले, बुरा बोलता है बोले, I'M NOT THE SHIRT शिरट की बात हो रही है, मेरी बात हो रही है तो नूमें फटता समझा रहे है जो आप एक्षुल में हो अगर वो आप समझ जाओ जो समझ ना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है इस वेरी इजी तो इंडस्टाइब उसके लाप मेरा एक और चैनल है संदीप महिश्वरी स्पिरिच्वालिटी के नाम से वहाँ पर जा सकते हो टीपली चीजों को समझ सकते हो यह मैं बात करूँ पर्मनेंट स्लूशन का एक है टेम्पररी स्लूशन आपका मूड अच्छा नहीं है मूड अच्छा कैसे होगा मेरे सेशन देखो मूड अच्छा हो जाएगा उसके बाद में क्या हो कुछ देबाद फिर मूड खराब हो जाएगा यह है टेम्पररी स्लूशन यह भी जरूरी है यह अगर को इंसान बिमार है तो उसको गुली देनी ही पड़ेगी न तो यह गुली के जैसा है पर्मेन्ट स्लूशन क्या है आपको समझ आ जाए मैं हूं कौन देन आपके अंदर एक ग्रैंडनेस आ जाएगी जैन आप छोटी मूटी बाते करो गए है नहीं चोटी मूटी बातों का आपके उपर असर होगा ही नहीं जो सेंस अफ लोनलीनेस है आपके अंदर इसको जड सब्कुलत होगा है तक बीचिक फिली गौइव बात नहीं समझ अ Moots एकृष्ट ये पुर अपर युव साप में हैं है को अपट यह देखने के लिए एख शिंपल एक नजर चाही है पहले जो हमारे दिमाग में जो unlimited thoughts चल रहे है न वो चलने कुछ देर के लिए बंद हो हम टिक करके एक जगह पर बैठे और फिर देखे reality क्या है